तो एक लड़की ने सुसाइड करने की मतलब आत्महत्या करने की कोशिश की ये टर्मिनेशन होने के बाद। सभी ग्रामीण डाक सेवक की स्ट्राइक थी 12 तारीख से 15 तारीख तक, चार दिन की स्ट्राइक थी दिसंबर महीने में, पिछले महीने में। और उसके लिए no work no pay implement कर दिया गया है सभी ग्रामीण डाक सेवकों पर, जो भी स्ट्राइक में पार्टिसिपेट किए थे उनके ऊपर। मतलब 12 से 15 तक जो चार दिन की सैलरी है ग्रामीण डाक सेवकों की दिसंबर महीने की, उसको सैलरी में से डिडक्ट कर लिया गया है चार दिन का। इसके अलावा जो भी स्ट्राइक में, जिन्होंने भी स्ट्राइक में पार्टिसिपेट किया था, उनको टर्मिनेट कर दिया गया है एक तरह से। आप बोल सकते हैं कि रूल एट लगाया गया है और रूल ट्वेंटी थ्री जिसकी हमने चर्चा की थी बहुत बार पिछले वीडियो में, तो ये इसके तहत उनको टर्मिनेट किया जा चुका है बहुत से ग्रामीण डाक सेवकों को। इसी के लिए देखिए आप ये सर्कुलर जो देख रहे हैं एक एक दो हज़ार चौबीस को, मतलब ये साल के पहले दिन ये सर्कुलर इशू हुआ। ए आई G D S U ग्रामीण डाक सेवक जो यूनियन है और नेशनल यूनियन ऑफ ग्रामीण डाक सेवक है, इन्होंने ये सर्कुलर नरेंद्र मोदी जी को भेजा है। आप यहाँ देख सकते हैं, to Shri Narendra Modi ji, honourable prime minister of Bharat, New Delhi. और ये जो लेटर है इसके बारे में मैं आपको बताऊँ, उससे पहले आप सब्जेक्ट पर ध्यान दीजिए। S O S message from Gramin Dak Sevaks, मतलब एक इमरजेंसी संदेश है, इमरजेंसी मैसेज है GDS कर्मचारियों के द्वारा नरेंद्र मोदी जी के लिए। दोस्तों, जो भी ग्रामीण डाक सेवक टर्मिनेट हुए हैं, जिनको भी टर्मिनेशन का नोटिस मिला है, ये टर्मिनेशन को हटाने के लिए लेटर लिखा गया है नरेंद्र मोदी जी को। एक रिक्वेस्ट किया गया है उनसे कि ये जो टर्मिनेशन है ये अननेसेसरी है, ये इरेगुलर पनिशमेंट इसको बोल सकते हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए था। जितनी भी परेशानियां आती है ग्रामीण डाक सेवक के सर्विस पीरियड में, उसका जिक्र यहाँ पर किया गया है और प्राइम मिनिस्टर जी को, प्रधानमंत्री जी को इस लेटर के माध्यम से बताया गया है। GDS के टर्म्स एंड कंडीशंस के बारे में उनको अवगत कराया गया है। आप यहाँ देख सकते हैं। As you are aware, most of the GDS are from the poor families of villages from the have nots category and hence join as GDS to eke out their bread. तो बताया गया है कि ग्रामीण डाक सेवक को बहुत ही कम लो सैलरी में गुजारा करना पड़ता है और 12 तारीख से लेकर 15 तारीख तक स्ट्राइक में थे, आप यहाँ देख सकते हैं, जिस पर already no work no pay implement हो चुका है। तो चार दिन का वेतन आपने काट लिया है, उसके बावजूद बहुत सारे ग्रामीण डाक सेवकों को टर्मिनेट कर दिया गया है। सबसे बड़ी बात यह है कि टर्मिनेशन नोटिस उनको नहीं मिलना चाहिए था। और यहाँ पर यह भी बताया गया है कि आज के डेट में नौकरी मिलना बहुत मुश्किल है और ऊपर से आप जब अपने हक के लिए लड़ते हैं तो उसके अगेंस्ट में आपको टर्मिनेट कर देना ये इरेगुलर प्रैक्टिस है, ये मान्य नहीं है। तो वही यहाँ पर यूनियन ने बताया है नरेंद्र मोदी जी को, और इसकी कॉपी Ashwini Vaishnav को भी गई है। ये जो आप देख रहे हैं Ashwini Vaishnav जो संचार मंत्री है, उनको भी ये कॉपी गई है। और तेलंगाना सर्किल में तो आपको पता है कि 1200 से ज़्यादा GDS एम्प्लॉय को टर्मिनेट किया जा चुका है। आसाम सर्किल, बिहार सर्किल में भी है। तो बहुत ही एक दुख भरी घटना आप इसको बोल सकते हैं। आप यहाँ देखिए, पढ़ सकते हैं। In Assam circle one such female GDS under the orders of termination has attempted to commit suicide. तो एक लड़की ने सुसाइड करने की मतलब आत्महत्या करने की कोशिश की ये टर्मिनेशन होने के बाद, तो इसका भी जिक्र यहाँ पर किया गया है। और नए साल की बधाई देते हुए जो जितने भी टर्मिनेट हुए हैं उन सबको रिवोक करने की बात यहाँ पर कही गई है।
तो देखिए दोस्तों, ये ग्रामीण डाक सेवक को जो टर्मिनेट किया गया था, ये जल्दी टर्मिनेशन रिमूव होगा। और बहुत सारे मैसेजेस भी आ रहे थे कि टर्मिनेशन हुआ तो क्या करें। इस पर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा कि अपील कैसे किया जाता है। इसके नेक्स्ट वाले वीडियो में मैं बताऊंगा कि अपील का जो फॉर्मेट है वो क्या होगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नए अपडेट के साथ।